नमस्कार मैं हूँ सकीना और आप देख रहे हैं नबोदे प्लस टाइम्स आईए डालते हैं आज की इस खास ख़बर पर एक नजर उत्तर प्रदेश में बिधान सभा चुनाव के तीसरे चरण के मतदान के चुनाव परचार का आज अंतिम दिन है और जहासी तथा ललतपुर बिधान सभा सीटों पर प्रत्यासी अपनी अपनी जोर आजमाईस करते हुए रोड़सो कर शक्ति परदर्शन कर रहे हैं हम यहाँ जहासी जनपत की बवीना बिधान सभा सीट की बात कर रहे हैं जहां आज दो पहर करीब दो बजे समाजवादी पार्टी समर्थित प्रत्यासी यसपाल सिंग यादव ने अपने सैंकडों समर्थकों के साथ बवीना कस्वे में रोड़सो कर यह दिखा दिया कि इस वार जीत उनी की होगी आपको बताते चलें कि आज बवीना कस्वे के एक ववाय घर में यसपाल सिंग यादव ने महलाओं के एक कारकरम में हिस्टा लिया जहां कस्वा बवीना एवं आसपास के छेत्रों से आई शेंकड़ों महलाओं ने यसपाल सिंग यादव के समर्थन में मतदान करने का संकल्प लिया इस उसर पर महलाओं को संभोधित करते हुए यसपाल सिंग यादव ने कहा कि 2022 में उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार आते ही 10 वर्सों से अबरुद विकास के कारिये केवल 5 वर्स में पूंड कराये जाएंगे उन्होंने कहा कि बवीना बिधान सभा में जो भी विकास कारिये रुके हुए हैं उन्हें प्रात्मिक्ता के साथ पूंड कराया जाएगा उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी की सरकार आने पर उत्तर प्रदेश को भय मुक्त और अपराद मुक्त बनाया जाएगा तथा अपरादियों को किसी भी कीमत पर समरक्षन की गुंजायस नहीं होगी उन्होंने सिक्षा पर बोलते हुए कहा कि सभ और सिक्षित समाज की स्थापना के लिए बवीना में एक डिगरी कॉलेज तथा एक टेक्निकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी जिसमें वालकाओं को प्रात्मिक तयाद दी जाएगी बच्चों के सारीरिक एवं बौधिक विकास के लिए एक मिनी स्टेडियम का नर्मान किया जाएगा ग्रामिल शेतरों को आत्म नर्वर बनाने तथा बिक्सित करने के लिए मुक्ष सड़कों को ग्रामों से जोडा जाएगा बबीना बधान सभा के किसानों को आत्म नर्वर बनाने के उद्देश से बिजली, पानी तथा किरसी के आधुनिक उपकरणों से सुसज्जित किया जाएगा अन्ना जानवरों पर लगाम कसी जाएगी बबीना बधान सभा में औध्योग पिकाई की स्थापना कर युवाओं को रोजगार से जोड़ा जाएगा उन्होंने कहा कि मैलाओं को स्वाब लंबी और आत्म नर्वर बनाने के लिए उटीर एवं ग्रह उद्द्योग से जोड़ा जाएगा बवाएगर में कारकरम के समापन के बाद यसपाल सिंग यादव ने अपने समर्थकों के साथ इस्थानिया सरकेट हाउस बवीना से एक रोड़ सो किया जिसमें उन्होंने हाथ जोड़कर नागरिकों और ब्यापारियों से अपने पक्षमें मतलान की अपील की उनके रोड़ सो में सेंकलों की संख्या में उनके समर्थक, सपाकार करताओं और आम नागरिकों के साथ इंदरा इस्मारक तक पहुँचा यहां से राय महला, जैन महला और जैन मंदर तथा सराफा वाजार एबम कपड़ा वाजार होते हुए बापस मैन रोड़ पर आया यहां से कवारी वाजार तलियानी वजरिया होते हुए चावनी परिसत कार्याले तक पहुचा यहां से बापस उनका रोट सो बवीना पी एनबी तराहे के पास आकर समाप्त हो गया और उनका काफला सदर वाजार जहांसी में जनसंपर्क के लिए निकल गया यसपाल सिंग यादब के रोट सो के दोरान उन्हें बयापारियों आम नागरिकों का भरपूर समर्थन देखने को मिला क्योंकि रोट सो में जहां जहां यसपाल सिंग मतदाताओं से अपने पक्चमे बोट की अपील करने जा रहे थे वहाँ उन्हें नागरेकों द्वारा फूल मालाएं पहना कर उनका भब स्वागत सत्कार किया जा रहा था आईए देखते हैं नवोदय प्लस्टाइम्स के लिए बवीना से मुहम्मद हनीब के साथ गौरब कुमार और विजय बर्मा की यह रिपोर्ट साथियो नमस्कार मैं हूँ मौम्मद हनीब और आप देख रहे हैं नवोदय प्लस्टाइम्स साथियो उत्तर प्रदेश के विधान सभा चुनाओ के तीसरे चलन का मतदान 20 फरवरी को होना है और आज 18 फरवरी है और इस समय हम खड़े हैं बवीना के बुद्ध बाजार के पास जहां समाजबादी पार्टी के प्रत्यासी यासपाज सिंग यादब दुआरा एक रोड सो गिया जा रहा है जिसमें भारी संख्या में लोग मौजूद हैं उनके समर्थक हैं कुछ उनके सपोर्टर हैं कुछ उनके पार्टी के कार करता हैं तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि जुरूस के रूप में एक बहुती बड़ा रोड सो यासपाल दुआरा किया जा रहा है जो कि समाजवादी पार्टी के समर्थक हैं हमारे साथ हमारे केमरामेन गौरप कुमार है मैं उनसे कहूंगा कि इस रोड सो को थोड़ा सा जूम करके हमारे दर्सकों को दिखाएं तकि लोगों को पता चल सके कि किस तरीके से ये रोड सो किया जा रहा है और यहां तमाम लोग हैं भई हम आप से जानेंगे ये जो रोड सो आप लोग कर रहे हैं इसमे कैसा समर्धन मिलना है इसमें बहुत अच्छा समधते हैं मिलना है और हमारी समाल यादा आ रहे हैं और उनका यह जो रोड़ सो है यह बाकाइबा जारी है तो यहां उनके साथ बहुत तमाम लोगों की भीड़ है तमाम दर्सक हैं तमाम जो है आप क्या कहेंगे इस वारे में हम क्या कहें यासपाल भईया की बड़िया लहर है गाउं से हर छेतर से भईया को बड़िया प्यार इसने मिल लाए बैपारी भी खुल के कह रहा है इस बात को आज तो बैपारी भी हर चाहता है कि हमारा बिदायक ऐसा हो जो पड़ा लगा हो काम करने वाला हो हर पेकार से सब्सक्राइब कीजिए ताजा खबर के नोटिफिकीशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक केजिए